श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। तो एक बहुत ही बड़ी खबर यहाँ पे सामने आ रही है। यहाँ पे आज तक से ये खबर मुझे देखने को मिली है कि कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा जी को जान से मारने की धमकी यहाँ पे मिली है। और ये न्यूज़ कहीं पे और नहीं है, ना ही इंस्टाग्राम पे ना ही फेसबुक पे मैंने देखा है। ये न्यूज़ मैंने देखा है आज तक के ऑफिशियल चैनल जो उनका यूट्यूब पे चलता है उस पर मैंने देखा है। अब ये मैंने देखा है तो क्या ये न्यूज़ कैसी है? ये न्यूज़ बिल्कुल सही है, हंड्रेड परसेंट सही है। और ये न्यूज़ आज की न्यूज़ नहीं है, ये उस दिन की न्यूज़ है जिस दिन के आसपास के टाइम पे गुरुजी के ऊपर जो नारियल से हमला हुआ था, दो हफ्ते पहले की ये न्यूज़ है, यानी कि उनतीस अप्रैल तक के आसपास तक के टाइम की ये न्यूज़ है। और उसी टाइम पे आज तक पे ये चीज़ आ गई थी कि कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा जी को जान से मारने की धमकी, और साथ ही साथ उनकी सुरक्षा के लिए जो वहाँ के सांसद हैं जिनका नाम है नवनीत राणा, आप चाहना तो गूगल पे सर्च भी कर सकते हो, वहाँ के सांसद कौन है, नवनीत राणा। और उन्होंने पत्र भी लिखा था। किसे पत्र लिखा था? नवनीत राणा ने अमित शाह को लिखा था पत्र कि उनकी सुरक्षा को बढ़ाया जाए ताकि उनके ऊपर ऐसा कोई हमला ना हो। लेकिन उनका सुरक्षा नहीं बढ़ाया गया, जिसके नजर जिसको देखते हुए उनके ऊपर जो नारियल से हमला किया गया था वो हो गया और उनको चोट भी लगी, जिसके चलते उनको कम से कम बीस से पच्चीस दिन गुरुजी को बिल्कुल रेस्ट पे रहना पड़ा। और उनतीस उनतीस मार्च से वो बिल्कुल रेस्ट पे हैं और अभी भी कथा नहीं कह रहे हैं। छह मई से कथा प्रस्तावित है महाराष्ट्र में। अभी भी ये चीज़ें श्योर नहीं है कि गुरुजी कथा कहेंगे कि नहीं कहेंगे, बल्कि तैयारी तो पूरी हो गई है। लेकिन हमें इन सभी चीज़ों से एक ही सीख मिलती है कि जब भी ये चीज़ अगर एक बहुत बड़े आज तक के चैनल पर ये चीज़ें आ गई थी तो क्यों गुरुजी की सुरक्षा में चूक हुई, उनको क्यों इस तरीके से चोट पहुंचाने की साजिश की गई और क्यों ये चीज़ें कही गई। कहीं ना कहीं ये चीज़ें जाँच का विषय है और मेरा ऐसा मानना है कि सीसीटीवी फुटेज से उस इंसान की फोटो निकालनी चाहिए जो इंसान ने नारियल फेंका, ताकि पता चल पाए कि आखिर इसके पीछे क्या कारण है, क्यों आखिर वो गुरुजी को मारना चाहता है और क्यों आखिर गुरुजी के ऊपर इस तरीके से हमले होने की संभावनाएं बढ़ गई हैं। ठीक है, तो देखो ऐसी बहुत सारी नॉलेज जैसे जैसे मुझे पता चलती रहती है, अलग-अलग प्लेटफॉर्म से अलग-अलग लोग भेजते रहते हैं। मैं आपको कोशिश करता हूँ अपनी तरफ से बहुत ही जल्दी से हर एक चीज़ को समझाने की। तो ऐसी बहुत सारी जानकारी गुरुजी से रिलेटेड पाने के लिए आपको करना होगा चैनल को सब्सक्राइब। जितने भी भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से चैनल पे आ गए हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा ताकि इस तरीके की कोई भी जो गुरुजी के ऊपर हमले वाली बातें होती हैं वो सही ढंग से पता चल पाएँ और लोग अपने तरीके से गुरुजी को माने और पहले से ज़्यादा माने और ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनकी कथा में फिर से अच्छे तरीके से जुड़ पाएँ। ठीक।